ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको नौ भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी दूंगा। सावन के महीने में बन रहा है महाशुभ संयोग। काफ़ी सालों के बाद में बहुत ही अच्छा योग बना है। इस सावन के महीने में नौ राशियां रहने वाली हैं, बेहद ही भाग्यशाली और लकी। दोस्तों, इन राशियों की प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। सावन मास का महीना बड़ा ही पवित्र महीना होता है। सावन मास में किए गए प्रत्येक उपाय का महाफल प्राप्त होता है। सावन मास में हम जो भी पूजा पाठ करते हैं, भगवान शिव हमारी प्रत्येक मनोकामना पूरी करते हैं। सावन मास के महीने में इस बार चार महायोग बन रहे हैं। सावन के महीने में इस बार गजकेसरी योग बन रहा है, जो कि बहुत ही शुभ योग माना जाता है। साथ ही सावन के महीने में इस बार ऐसे योग बन रहे हैं जो काफ़ी सालों के बाद में बने हैं। दोस्तों, सावन मास में अगर आप भगवान शिव की पूजा करते हैं तो आपको बहुत बड़ा लाभ मिलेगा और आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। सावन मास में इस बार शूर बुध आदित्य योग भी बना है। इस साल सावन का महीना बेहद ही खास रहने वाला है। सावन के महीने में कई ऐसे दुर्लभ योग हैं, अगर इन दिनों में भगवान की पूजा करते हैं तो आपकी किस्मत अवश्य बदलेगी और आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। दोस्तों, mesh rashi, mesh rashi भगवान शिव की प्रिय राशियों में से एक है। सावन का महीना इस साल mesh rashi वालों के लिए शुभ रहने वाला है। शिव की कृपा से आपको पुत्र का लाभ मिलेगा, धन का लाभ मिलेगा, कई कार्यों में आपको विशेष सफलता मिलने वाली है। वह आपके वैवाहिक जीवन में बहुत बड़ा बदलाव आने वाला है। दोस्तों, अगली राशि की बात करें तो वह राशि है Mithun Rashi. Mithun Rashi के लिए सावन का महीना बेहद ही शुभ रहने वाला है। सावन के महीने में आपके वाहन के योग हैं, धन के योग हैं, व्यापार में सफलता के योग हैं। कई ऐसे कार्य हैं जिनमें आपको विशेष सफलता मिलने वाली है। आने वाला समय आपका खुशियों से भरा रहने वाला है। सावन मास के महीने में आपको प्रतिदिन भगवान शिव का पूजन करना है, भगवान शिव का अभिषेक करें। साथ ही सावन मास के महीने में आप भगवान शिव की आराधना करें, जिससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। वही महिलाओं को माता पार्वती की पूजा करनी है। भगवान शिव के भक्तों को सावन के महीने का साल भर इंतजार रहता है। इस माह को देवों को देव महादेव का प्रिय माह माना जाता है। शिव जी की आराधना के लिए सावन का महीना उत्तम माना गया है। मान्यताओं के अनुसार है कि जो भी भक्त सावन में नियमित रूप से शिवलिंग का अभिषेक करते हैं और सावन में पड़ने वाले हर सोमवार का व्रत करते हैं, उनकी मनोकामना पूरी हो जाती है।
दोस्तों, इस बार सावन में पड़ने वाले सावन के सोमवार बहुत ही शुभ रहने वाले हैं। वैसे तो प्रत्येक वर्ष ऐसा होता है, लेकिन इस बार योग बहुत ही अच्छा बना हुआ है। पहली राशि है mesh rashi, दूसरी राशि है Mithun Rashi. दोस्तों, तीसरी जो राशि है वह है कर्क राशि। कर्क राशि वालों को विशेष सफलता मिलने वाली है। अक्सर आप काफ़ी समय से सोच रहे हैं कि हमारा ये कार्य पूरा नहीं हो पा रहा। जिस कार्य में आप हाथ डालते हैं उसी कार्य में आपको असफलता मिलती है। तो दोस्तों, अब आपका समय शुभ शुरू हो चुका है। आने वाले समय में आपको विशेष सफलता मिलने वाली है। जीवन के हर क्षेत्र में आपको कामयाबी मिलेगी। जीवन के हर क्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलने वाली है। वह पुत्र धन का आपको बहुत बड़ा लाभ है। दोस्तों, अगली जो राशि है वह है singh rashi. singh rashi बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली है। singh rashi वालों को विशेष सफलता मिलेगी और आपके जीवन में आ रहे सारे संघर्षों का अंत होगा। जिस परेश से आप परेशान थे, दुखी थे, आपकी मनोकामना पूरी नहीं हो पा रही थी, वह मनोकामना अवश्य ही पूरी होगी। नियमित रूप से प्रतिदिन भगवान शिव का अभिषेक करना है तथा शिवलिंग पर बेलपत्र और चावल के दाने तथा भांग धतूरा आग के पत्तों की माला बना करके भगवान शिव को समर्पित करें। साथ ही भगवान शिव को शहद जरूर अर्पण करें। इससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। नारियल का प्रसाद, सावन मास में जो व्यक्ति भगवान शिव के सामने नारियल का प्रसाद चढ़ाते हैं, फिर इसे ग्रहण करते हैं, उनका शरीर निरोगी रहता है, निसंतानों को संतान का सुख मिलता है, हर प्रकार की मनोकामना पूरी हो जाती है। दोस्तों, योग बहुत अच्छा है। आने वाले समय में आपको विशेष सफलता मिलने वाली है। जीवन में आपको विशेष तरक्की मिलेगी। कन्या राशि, कन्या राशि बेहद ही शुभ रहने वाली है। कन्या राशि वालों को विशेष सफलता मिलेगी और आपको बहुत बड़ा लाभ मिलने वाला है। कन्या राशि भाग्यशाली राशियों में से है। कन्या राशि वालों को पुत्र धन का लाभ है। साथ ही शरीर का आपको विशेष ध्यान रखना होगा। स्वास्थ्य में धीरे धीरे सुधार आएगा। अगर किसी के स्वास्थ्य में खराबी चल रही है, आने वाला समय आपके लिए खुशियां भरा रहने वाला है। सफ़ेद आग की जड़, सफ़ेद आग की जो जड़ होती है वह शिवलिंग पर चढ़ा करके अपने घर में रखनी चाहिए। इससे भरपूर धन प्राप्त होता है, साथ ही पुत्र की मनोकामना भी पूरी होती है। गेहूं के दाने, शिवलिंग पर प्रतिदिन गेहूं के दाने आपको चढ़ाने चाहिए। जिनके मन में पुत्र की कामना है, बेलपत्र, चावल और गेहूं तीनों मिक्स करके शिवलिंग पर चढ़ाने से पुत्र धन की मनोकामना पूरी हो जाती है। अगली जो राशि है जिसका योग बहुत ही अच्छा है दोस्तों, यह राशि बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली है। वह राशि है Tula Rashi. Tula Rashi वालों को विशेष सफलता मिलेगी, कारोबार में उन्नति मिलेगी, नौकरी में प्रमोशन मिलेगा वह जीवन में आ रहे सारे कष्टों का निवारण होगा। प्रतिदिन भगवान का अभिषेक करें, गंगा जल में थोड़ा सा इत्र डालें और सादा जल से उसे भर लें। उसके बाद उसमें एक पुष्प डालें। अब इससे भगवान शिव का नियमित रूप से आप अभिषेक करें। ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए आपको विशेष सफलता मिलेगी अगर इस प्रकार आप जाप करते हैं तो।
साथ ही एक बेलपत्र हाथ में रख करके ओम नमः शिवाय लिख करके भगवान शिव को समर्पित करें। इससे आपकी विशेष मनोकामना पूरी होगी और जीवन में आ रहे सारे कष्टों का निवारण होगा। दोस्तों, अगली जो राशि है वह है धनु राशि, उसके बाद कुंभ राशि, मीन राशि। ये राशियां हैं जो बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। इन राशि वालों को पुत्र का लाभ है, धन का लाभ है, जीवन में अनेक प्रकार की सफलताएं आपको मिलने वाली हैं, हर प्रकार का सुख और वैभव आपको मिलेगा। तो दोस्तों, आप नियमित रूप से भगवान शिव की आराधना करें और इस बार सावन मास में बेहद ही खास योग बन रहे हैं। सबसे पहले आपको नियम बना लेना है कि प्रतिदिन भगवान का अभिषेक प्रारंभ कर देना है। सावन सावन के महीने आप प्रतिदिन भगवान का अभिषेक करेंगे। भस्मी आपको भगवान को जरूर समर्पित करनी है। साथ ही बेलपत्र पे ओम नमः शिवाय लिख करके भगवान शिव को जरूर समर्पित करें। अगर इस प्रकार भगवान शिव की आराधना करते हैं तो आपको विशेष लाभ मिलेगा और आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। दोस्तों, शिवलिंग पर अगर आप नियमित रूप से धतूरे का फल चढ़ाते हैं, शहद लगा करके, और एक फल प्रतिदिन शिवलिंग पर चढ़ाते हैं तो आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। आप जो भी उपाय कर रहे हैं संकल्प पूर्वक आपको करना है। संकल्प करने के बाद ही आपको उपाय करना है, आपको विशेष सफलता मिलेगी। पुत्र की कामना है, धन की कामना है, सभी राशि वाले, इन नौ राशियों का योग अच्छा है, लेकिन उपाय सभी राशि वाले करेंगे, सभी राशि वालों की मनोकामना अवश्य पूरी होगी। जीवन में कई बार ऐसे समय आते हैं जब संघर्ष होता है, मनोकामना पूरी नहीं हो पाती, काफ़ी टाइम लगता है, तो आपको निराश नहीं होना है। नियमित रूप से भगवान शिव की आराधना करनी है, इससे भोलेनाथ प्रसन्न होकर के आपकी मनोकामना पूरी करेंगे और आपको विशेष लाभ मिलेगा। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें, जिससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी, जीवन में आ रहे सारे कष्टों का निवारण होगा। जो भी चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बगल में बेल आइकन बटन को दबाने से हम जो भी वीडियो डालते हैं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचेगा आपके पास। तो भोलेनाथ की पूजा करें, महाकाल भोलेनाथ आपकी हर मनोकामना अवश्य ही पूरी करेंगे। ओम नमः शिवाय।